दोस्तों नमस्कार, welcome back to channel WisdomCA। दोस्तों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं एग्जेम्पशंस की। एग्जेम्पशंस की जो कंडीशंस हैं आपके November 23 एग्जाम्स के लिए सेम है या इसमें कुछ चेंजेस है, यहाँ पे सब कुछ मैं आपको क्लैरिफिकेशन बताऊंगा। न्यू सिलेबस में कुछ चेंजेस हैं एग्जेम्पशंस में, वो क्या है वो भी मैं आपको यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। और ओल्ड सिलेबस मतलब कि जो एग्जिस्टिंग सिलेबस अभी चल रहा है इसमें क्या क्या चीजें हैं ये भी सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले दोस्तों MCQs एप्लीकेशन पे अपलोड हो चुके हैं, एप्लीकेशन आप करिए डाउनलोड और MCQs भी आप बिल्कुल सॉल्व करिए। आप गेमिफाइड मैनर में उसको सॉल्व कर सकते हैं, कहीं भी कभी भी आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। लिंक एप्लीकेशन का शेयर कर रखा है डिस्क्रिप्शन में, जाइए एप्लीकेशन आप डाउनलोड करिए एंड Solve MCQ's। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहले सर हम बात करेंगे इस एग्जाम्पशन की। तो यहाँ पे मेरे पास में यह गाइडेंस नोट और ये है आपके November 2023 के एग्जाम्स की। एग्जाम्पशंस क्या क्या होंगे, वैसे तो फाउंडेशन में कोई एग्जाम्पशन नहीं है, लेकिन अगर बात करते हैं CA inter and CA finals की, तो यहाँ पे बिल्कुल एग्जाम्पशंस आपको मिलते हैं CA inter and CA finals में। अगर हम बात करते हैं एग्जाम्पशंस के डिटेल्स की, एग्जाम्पशंस की कंडीशंस क्या क्या है, तो सर सबसे पहले जो कि अभी आपकी चल रही एग्जिस्टिंग स्कीम, एग्जिस्टिंग स्कीम में अभी एग्जाम्पशन की क्या क्या कंडीशन है, तो यहाँ पे सबसे पहली जो कंडीशन होती है, ग्रुप में फेल होना मैंडेटरी है, फेल is mandatory, तभी एग्जाम्पशंस आप इसको कैरी फॉरवर्ड कर पाएंगे। क्योंकि अगर आप पास हो गए तब तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको उस पेपर में दोबारा उस ग्रुप में बैठने की जरूरत पड़ी नहीं। सेकेंड कंडीशन, यहाँ पे सिक्सटी और मोर, सिक्सटी और मोर मार्क्स मिलना मैंडेटरी है उस पेपर में, उस पर्टिकुलरली पेपर में। And third condition, all papers, all papers of that group आपको उसमें अपीयर होना मैंडेटरी है। मतलब कि अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं ग्रुप वन का, ग्रुप वन में जो चार पेपर्स हैं तो पेपर वन में भी आपको अपीयर होना मैंडेटरी है, पेपर टू में भी, पेपर थ्री में भी एंड पेपर फोर में भी आपको अपीयर होना मैंडेटरी है। तो उस ग्रुप के सारे के सारे पेपर्स में बैठना आपके लिए मैंडेटरी है। तो ये एग्जाम्पशन की कंडीशन है। अगर आप मान लो कि आपको पेपर वन में मिल गया एग्जाम्पशन, पेपर वन में आपको एग्जाम्पशन मिल गया, तो अब दोबारा इस ग्रुप के किसी पेपर में, हम बात कर रहे हैं केवल इस ग्रुप के, इस ग्रुप के किसी पेपर में आप एग्जाम्पशन अवेल नहीं कर पाएंगे नेक्स्ट अटेम्प्ट में। मतलब कि अगर इसके बाद के अटेम्प्ट में पहले आपको एग्जाम्पशन मिल चुका है, अब इसके बाद के अटेम्प्ट में आपको केवल paper number second, third and four में आपको अपीयर होना पड़ेगा, आपको जाकर एग्जाम देना पड़ेगा। अगर इस किसी भी पेपर में, पेपर सेकंड या पेपर थर्ड या पेपर फोर में अगर आपको मिलता है एग्जाम्पशन, उस केस में अब इस किसी भी पेपर में आप एग्जाम्पशन अवेल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप सारे पेपर्स में नहीं बैठ रहे। Paper one, paper two, paper three and paper four, सारे पेपर्स में आपको बैठने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पेपर वन आपका ऑलरेडी एग्जेम्प्टेड था, तो ये जो थर्ड कंडीशन है आप मीट नहीं कर रहे हैं, इसलिए इसके बाद की अटेम्प्ट में आपको किसी भी तरीके की कोई एग्जाम्पशन की बेनिफिट नहीं मिलने वाली है। हाँ, ग्रुप टू अगर है तो इसमें बिल्कुल आप एग्जाम्पशन अवेल कर सकते हैं। सेम यही कंडीशन है ग्रुप टू में, अगर आप सारे पेपर्स में अपीयर अगर आप होते हैं उस केस में आप किसी भी पेपर में सिक्सटी और सिक्सटी प्लस लेके आते हैं और ग्रुप टू आपका नहीं निकल पाता है, उस केस में आपको ग्रुप टू में भी एग्जाम्पशन मिल जाती है। सो ग्रुप वन में एक एग्जाम्पशन थी एंड ग्रुप सेकंड में भी एक एग्जाम्पशन हो सकती है। तो ये कंडीशन जो कि अभी चल रही है। जो एग्जाम्पशन है अगले तीन अटेम्प्ट तक अलाउड होते हैं, मतलब कि अगर किसी स्टूडेंट का November 23 में एग्जाम्पशन आता है तो November 23 से आप नेक्स्ट थ्री अटेम्प्ट आप काउंट कर लो। November 23 से मई 24, November 24 एंड मई 25, तो अगले तीन अटेम्प्ट ये एग्जाम्पशंस आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद एग्जाम्पशंस के बेनिफिट नहीं मिलने वाले, जो कि अभी एग्जिस्टिंग स्कीम है इसमें।
न्यू सिलेबस में कुछ चेंजेस हैं। न्यू सिलेबस में अगर आप इसको कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो आप इसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। इस तीन अटेम्प्ट अवेल करने के बाद, एग्जेम्पशंस तीन अटेम्प्ट अवेल करने के बाद भी आप इसको कर सकते हैं कैरी फॉरवर्ड। लेकिन अब यहाँ पे पासिंग क्राइटेरिया की चेंज हो जाएगी। अभी आपकी जो पासिंग क्राइटेरिया है वो क्या है, 40 इंडिविजुअल पेपर में और 50 आपका एग्रीगेट में, मतलब कि सारे के सारे पेपर्स मिला करके 50% और मोर आपका होना चाहिए और इंडिविजुअल पेपर में 40% होना चाहिए। लेकिन अगर आप तीन अटेम्प्ट के बाद इस एग्जेम्पशन को कैरी फॉरवर्ड करते हैं, उस केस में आपके पास में ऑप्शन होगा कैरी फॉरवर्ड करने का। अगर आप इसको कैरी फॉरवर्ड करते हैं उस केस में आपके पास में पासिंग क्राइटेरिया की चेंज हो जाएगी। क्राइटेरिया में चेंज क्या होगा, ये जो 40 मार्क्स हैं ये 40 मार्क्स ना होकर के ये हो जाएंगे 50 मार्क्स। मतलब कि जो आपके पास में रिमेनिंग पेपर्स होंगे जो कि आपको जिसमें अपीयर होना है, इन रिमेनिंग पेपर्स में आपको 50 कम से कम लेके आना होगा इंस्टेड ऑफ 40। तो तीन अटेम्प्ट के बाद अगर आप एग्जेम्पशन कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हैं उस केस में आपकी जो पासिंग कंडीशन है ये चेंज हो जाएगी। यहाँ पे 50 हो जाएगा इंस्टेड ऑफ 40, मतलब कि इंडिविजुअल पेपर में आपके 40 की जगह 50 मार्क्स कम से कम लेके आने होंगे, तो आप उस ग्रुप में पास हो पाएंगे। ये जो कंडीशन है न्यू स्कीम में एडिशन कर दी गई है। यहाँ पे न्यू स्कीम जैसे एप्लीकेबल हो जाएगी आपको ये कंडीशन एग्जेम्पशन की फॉलो करनी पड़ेगी। मतलब कि ये एग्जेम्पशन आपके पास में एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा कि अगर आप चाहते हैं इसके बाद भी इसको कैरी फॉरवर्ड करना, then it is your wish. अगर आप चाहें तो इसको कर सकते हैं, अदरवाइज आपकी मर्जी है। अगर हम बात करते हैं नवंबर 23 के एग्जाम्स की गाइडेंस नोट में एग्जेम्पशंस की जो कंडीशंस हैं इसकी, तो यहाँ पे सर एग्जेम्पशंस की जो कंडीशंस हैं अभी भी एग्जिस्टिंग स्कीम की ही है। मतलब कि इसमें आपको एडिशनल बेनिफिट जो एग्जेम्पशन का न्यू स्कीम में है ये अभी आपको नहीं मिलने वाला है। इसका मतलब कि अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो कि नवंबर 2023 में जिसका एग्जेम्पशन आता है बट बैड लक उनका अगर क्लियर नहीं कर पाते हैं, उस केस में अगले तीन अटेम्प्ट तक उस पेपर को कैरी फॉरवर्ड कर पाएंगे। जो भी एग्जेम्पशंस अलाउड होंगे जिस पेपर में, तो उस पेपर्स के एग्जेम्पशन को कैरी फॉरवर्ड कर पाएंगे अगले तीन अटेम्प्ट तक, नेक्स्ट थ्री इमीडिएट अटेम्प्ट। लेकिन अगले तीन अटेम्प्ट के बाद इनके पास में अब ये बेनिफिट नहीं होगा कि इस एग्जेम्पशंस को तीन अटेम्प्ट के बाद भी कैरी फॉरवर्ड कर पाए। इसका मतलब कि जो 50 मार्क्स मिनिमम है कंडीशन, 40 मार्क्स की जगह पे 50 मार्क्स कम से कम कंडीशंस। इसका मतलब कि अगर कोई तीन अटेम्प्ट के बाद एग्जेम्पशंस कंटिन्यू करना चाहता है तो उस केस में जो कंडीशन है पासिंग की वो कम से कम 50 मार्क्स इंडिविजुअल पेपर्स में जो हो जाती हैं, तो वो नवंबर 2023 के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। न्यू स्कीम के जो एग्जेम्पशंस हैं वो केवल एप्लीकेबल होंगे न्यू स्कीम में, नॉट फॉर ओल्ड स्कीम। मतलब कि जो एग्जिस्टिंग स्कीम चल रही है इसमें किसी भी तरीके की कोई एग्जेम्पशन जो न्यू स्कीम का है वो अवेलेबल नहीं होगा। हाँ, अगर किसी पेपर में आपका एग्जेम्पशन आता है और उसका एग्जेम्पशन आपको अगर न्यू स्कीम में, न्यू स्कीम में उस पेपर में एग्जेम्पशन अलाउड होता है, icai उसको अलाउ अगर कर रखा है, उस केस में उसका बेनिफिट आपको मिल जाएगा और अगले तीन अटेम्प्ट तक उस पेपर में अपीयर होने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। ये चीजें CA inter and CA finals दोनों के लिए ही है। और ये जो पीडीएफ है, जो गाइडेंस नोट्स हैं, मैंने शेयर कर रखा है Telegram चैनल पे, वहां से अगर आप चाहें तो जाकर ले सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जाइए वहां से इसको डाउनलोड करिए एंड इसको आप देख सकते हैं। जो पेज नंबर है, ये जो पॉइंट है फाइनल का पॉइंट नंबर 13 है। एंड यहाँ पे अगर हम बात करें पेज नंबर, पेज नंबर की, सो यहाँ पे जो पेज नंबर है, पेज नंबर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे जो पेज नंबर है, अगर हम बात करें ca इंटर की, पेज नंबर वैसे लिखा नहीं है, लेकिन हाँ पेज नंबर 15 है। पेज नंबर 15 पे आप जाकर के और पॉइंट नंबर 6 है, ग्रांट ऑफ exemption, यहाँ पे इसको पढ़ सकते हैं। सो गाइस आई होप कि आपको ये क्लैरिफिकेशन मिल चुकी होगी कि एग्जेम्पशंस किस किस तरीके से आप ले सकते हैं और यहाँ पे नवंबर तेईस के अटेम्प्ट के लिए कौन सी एग्जेम्पशंस आपके लिए एप्लीकेबल होगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के डाउट थे और रूल्स कुछ एग्जेम्पशंस के चेंज हुए हैं न्यू सिलेबस में, तो उनके डाउट्स थे कि क्या हमें जो एग्जेम्पशंस हैं न्यू स्कीम की एप्लीकेबल होगी या ओल्ड स्कीम की। तो यहाँ पे सब कुछ जो इंस्टीट्यूट का गाइडेंस नोट है यहाँ पे गिवन है, यहाँ पे आप इसको देख भी सकते हैं एंड अगर आप चाहें तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने शेयर कर रखा है इसको Telegram चैनल पे। सो दोस्तों वीडियो यहीं तक की है, वीडियो शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए and hit the bell icon ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much and take care.